Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर यहाँ पर। और चल रहा है युवराज बैच, युवराज हमारे साथ बैठे हुए हैं और साथ में आपके करने वाले हैं पढ़ाई। तो मित्रों, पहले के जैसे हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं आज, मगर टॉपिक नया है दोस्तों। तो युवराज बताएगा आपको यहाँ पर कि आज हम कौन सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं। युवराज जल्दी से बोल दीजिए, पूरी जनता इंतजार कर रही है।
Fun with paint.
बिल्कुल सही जवाब दिया यहाँ पर युवराज ने। जो टॉपिक है आज का दोस्तों, जिसका नाम है फन विद paint, मतलब हम मजे करने वाले हैं किसके साथ? paint के साथ, क्योंकि फन का मतलब होता है मजे और paint तो paint ही होता है। आइए, paint क्या होता है भाई? paint तो आप जानते हैं ना, पेंटिंग किससे करते हैं आप? जिस कलर से पेंटिंग करते हैं उस कलर को ही क्या बोलते हैं? paint. तो paint एक्चुअली क्या होता है? कलर हुआ करता है। ओके, तो आइए देखते हैं हमें क्या क्या ना इस चैप्टर में हमारा एम क्या है। हम्म तो एम है हमारा इस चैप्टर में to learn about start painting. Starting paint मतलब हम paint सॉफ्टवेयर जो होता है, जो हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है paint, जिसे एम एस paint भी बोलते हैं कुछ बार में, कई बार उसे एम एस paint भी बोलते हैं, तो उसे हम ओपन करेंगे। पहला काम है स्टार्टिंग paint. दूसरा है स्क्वीइंग एन इमेज, हम एक इस इमेज को स्क्वीइंग करेंगे। रोटेटिंग एन इमेज, हम एक रोटेट करेंगे इमेज को। क्रॉप करेंगे इमेज को, मतलब काटेंगे और कट करके दूसरी जगह चिपका देंगे, मतलब पेस्ट कर देंगे। मतलब मजे की बात है दोस्तों, मतलब आप चाहें तो सिर किसी और का, पैर किसी और का, यहाँ पर आप जो चाहें लगा सकते हैं। ओके, तो हम इसे करेंगे कट एंड पेस्ट। फिर इसके बाद क्या करेंगे, अपनी ड्राइंग को सेव करेंगे और पुरानी ड्राइंग जो सेव हो चुकी है उसको हम ओपन करेंगे। That is called opening an old drawing. And next setting a drawing as a desktop background. या गाइस हम चाहेंगे तो अपने किसी भी ड्राइंग को अपना डेस्कटॉप बैकग्राउंड बना लेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर अपना डेस्कटॉप बैकग्राउंड जो है, देखिए आप ब्लैक कलर को बना रखा है। ओके, तो ये भी मैंने ऐसे ही बनाया है। मैं कोई भी बैकग्राउंड डेस्कटॉप का बना सकता हूं, किसी भी कलर का बना सकता हूं, ये भी हम करेंगे। आगे क्या है, रिसाइज एन इमेज, इमेज को रिसाइज करना, उसे बदलना, साइज बदलना, बड़ी करना, छोटी करना। फ्लिप एन इमेज मतलब किसी इमेज को फ्लिप कर देना, मतलब ऊपर वाली चीज नीचे हो जाए, नीचे ऊपर हो जाएगी। मतलब जैसे ये इमेज आपको दिख रही है, इसको आप फ्लिप कर देंगे तो ये देखिए बेचारे की नाक नीचे हो गई है, मतलब सिर नीचे हो जाएगा और पैर क्या हो जाएगा, ऊपर। इसे बोलते हैं फ्लिप करना। क्या बोलते हैं इसे? फ्लिप करना, रोटेट करना भी बोलते हैं। Okay, flipping an image, zooming an image, image को जूम करना, और कॉपिंग एंड पेस्टिंग, किसी को कॉपी एंड पेस्ट करना। तो भाई साहब हमारे पास तो बहुत सारा मसाला है पढ़ने को। क्यों युवराज, काफ़ी कुछ पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है? तो फिर देर ना करते हुए दोस्तों शुरू करते हैं आज के टॉपिक को, जिसका नाम है फन विद paint. चलिए तो शुरुआत करते हैं। टॉपिक क्या कहता है, we have already learned about the paint in our previous class. भाई पिछली क्लास में भी हमने paint के बारे में पढ़ा था। It is a simple program for the painting on computer. ये पेंटिंग करने पर सिंपल प्रोग्राम होता है। With this program you can draw and paint new picture, View and edit scanned picture, जी हाँ, जो पुरानी पिक्चर ऑलरेडी स्कैन है उनको व्यू कर सकते हो। Set your picture as your wallpaper, अपनी पिक्चर को भी वॉलपेपर में सेट कर सकते हो। Let's learn more about paint, आइए paint के बारे में कुछ और लर्न करते हैं। तो क्या करते हैं भाई साहब, ये देखिए जो विंडोज़ है, ये जो हमारे पीछे विंडोज़ है, ये दिख रही है जो इसमें किताब में, ये है विंडोज़ 7। कौन सी है?
Windows seven
Windows 7। मगर बच्चों जो मैं विंडोज़ चला रहा हूं, पता आपको कौन सी विंडोज़ है?
Windows ten pro
yes, तो मैं विंडोज़ 10 प्रो चला रहा हूं। युवराज ने बताया है मेरी विंडोज़ ज़्यादा अपडेटेड है, ज़्यादा नए वर्जन की है और मेरी विंडोज़ में फंक्शन ज़्यादा है, इसलिए आपको मेरे विंडोज़ में paint जो है थोड़ा अलग तरीके से स्टार्ट होगा और ये वैसा नहीं दिखाई देगा जैसे विंडोज़ 7 में दिखाई देता, थोड़ा सा अलग दिखाई देगा। हम्म, स्टार्टिंग paint की बॉक्स बात करते हैं तो ये देखिए paint की बात करेंगे। To start paint follow the given steps, click at start button. आपको जाना है स्टार्ट बटन पे, कहाँ तो कहाँ है भाई साहब अपना स्टार्ट बटन, ये है जिस पे मैं क्लिक कर दिया, ये लीजिए। और स्टार्ट बटन में आकर के भाई साहब ये बैठा हुआ है paint, तो इसको क्लिक करूंगा। कौन सा क्लिक करेंगे युवराज, राइट की लेफ्ट?
right
right click करने में आपके पास ऑप्शंस आएंगे और लेफ्ट क्लिक करने में पेज ओपन हो जाएगा। देखिए राइट क्लिक करने में आपके पास ऑप्शन आ गए हैं कि ये खोलो कि ये खोलो कि ये खोलो कि ये खोलो। राइट क्लिक करने में हमेशा आपको चॉइस मिलती है, क्या मिलती है?
choice
और लेफ्ट क्लिक करने में आप डिसीजन लेते हो, क्या लेते हो? तो बताइए राइट क्लिक करूं कि लेफ्ट क्लिक करूं?
decision
तो जैसे ही मैंने लेफ्ट क्लिक डबल क्लिक किया तो मेरा paint ओपन होने वाला भाई ये हो गया ओपन, हो गया ना जी। तो क्या करना है भाई साहब आपको, आपको जाना है भाई, क्लोज हो जाओ भाई, क्लोज हो जाओ, सॉफ्टवेयर हैंग कर रहा है, क्यों नहीं क्लोज हो रहे हो तुम, होना तो चाहिए। ओके, शायद क्लिक नहीं हुआ था, हाँ कोई हैंग नहीं कर रहा है, मैंने क्लिक शायद नहीं हुआ था। चलिए तो फिर से करते हैं भाई। ओपन करने के लिए करें क्लिक स्टार्ट बटन पे जाओ, क्लिक ऑल प्रोग्राम पे जाओ। अरे भाई ऑल प्रोग्राम पे जाकर के एसओ सीरीज पे जाओ और paint पे जाओ। इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है कि ऑल प्रोग्राम पे जाना है, यहाँ पे सारे प्रोग्राम बने हुए हैं।
three D paint भी होता
ओके, प्रोग्राम बने हुए हैं। ओके यस, एक paint थ्री डी भी है, तो अपन को थ्री डी में नहीं जाना भाई, इतना मेहनत नहीं करेंगे हम लोग।
ये paint
हम लोग सीधे जा रहे हैं नॉर्मल paint में, और नॉर्मल paint जब ही आया था, इसको अपन कहाँ गया भाई नॉर्मल paint, ऊपर है, हाँ ये है, यहाँ से ओपन कर सकते हैं।
ऊपर ऊपर
तो बच्चों क्या है कि paint मुझे बहुत काम का है, मैं क्लासेस लेता हूँ तो मुझे paint की बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर मैंने एक शॉर्टकट बना रखा है paint का, देखिए मैंने इसको क्लिप कर रखा है, यहाँ पे पिन कर रखा है, क्या कर रखा है?
पिन
तो मैं डायरेक्टली यहाँ तो वहाँ से भी खोल सकता था और मैं डायरेक्टली यहाँ से भी लेफ्ट क्लिक करके दो बार खोल सकता हूँ, क्योंकि टास्क बार में मैंने ऐड कर रखा है।
टास्क बार में ऐड कर
युवराज ने बिल्कुल सही बताया कि सर पापा जी आपने तो ये यहाँ पे टास्क बार में ऐड कर रखा है। देखो मैंने OBS को ऐड कर रखा है, मैंने न्यू फोल्डर ऐड कर रखा है, मैंने स्निपिंग टूल ऐड कर रखा है और मैंने Microsoft Edge add कर रखा है, क्योंकि ये मेरे बहुत काम के हैं।
Microsoft Edge
तो मैं जाता हूं भाई साहब, इस पर डबल क्लिक किया, जैसे डबल क्लिक किया चलो पेज ओपन हो चुका है। आगे बढ़ने के लिए मैं इसको मिनिमाइज करता हूं। चलिए भाई हमें ना एशो सीरीज में जाना है, हमें ना paint में जाना है, हमारी तो विंडोज़ अपडेटेड है, तो हम सीधे गए और हमने खोल लिया। ये आ गया है हमारे पास window, the paint window is displays. तो ये कौन सी विंडो, paint विंडो। कौन सी विंडो है?
paint
आपके सामने जो विंडो दिखती है इसे paint विंडो कहते हैं। Look at the paint window as shown below तो आपके सामने ये paint विंडो दिखाई दे रही है। ये देखिए, ये है paint विंडो। ओहो, क्या हुआ इसमें, टूल कहाँ गए भाई साहब? मैंने टूल छिपा दिए हैं। ये देखिए, मैं आपको माउस ले जा रहा हूँ, ये ये देखिए कुछ पहुंच गया। ये मैंने रिबन क्लोज कर रखा है, इसका रिबन मैंने क्या कर रखा है, मिनिमाइज कर रखा है। ये मैंने कर दिया, यस। अब आपको रिबन पूरा दिखाई दिया कि नहीं दिखाई दिया? तो ये आपके सामने पूरी विंडो ओपन हो चुकी है।
होम से भी कर सकते हैं।
जी हाँ, आप होम से भी कर सकते हैं, व्यू से भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आपने क्या करना था, मैंने ये रिबन हटा दिया था, अब इसको मैंने वापस एक्सपेंड कर दिया है, तो अपना पूरा का पूरा ऐसा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? ये जो खाली एरिया है इसको हम क्या बोलते हैं पता है बच्चों आपको? इसको बोलते हैं हम वर्क एरिया। क्या बोलते हैं?
Work area.
जी हाँ, इसको हम वर्क एरिया कहते हैं। Do you remember all these component of the paint window? Just try to recall them. Let us recall some tools and shapes of the their function. आइए देखते हैं भाई साहब, इसके कुछ टूल्स जान लेते हैं कि इसके टूल्स क्या क्या हैं। तो ये रहा, मैं माउस देता हूँ युवराज को, क्योंकि अब युवराज चलाएंगे आपके साथ में इसके फंक्शन एक एक करके। अभी मत चलाइए, मैं जब आपको बताऊंगा तब चलाइएगा, अभी तो छोड़ दीजिए माउस को। तो देखिए, सबसे पहले कह रहे हैं कि भाई साहब पेंसिल टूल, कौन सा टूल है भाई साहब? तो पेंसिल टूल क्या करता है, use for free hand drawing. अगर आप फ्री हैंड ड्राइंग करना चाहते हैं बिना स्केल के, बिना किसी के, ऐसे ही गोला गोली कुछ बनाना चाहते हैं, तो आपको पेंसिल टूल यूज़ करना पड़ेगा। चलिए आ चुके हैं आप। अभी आपके पास जो सेलेक्ट है वो ब्रश है। क्या है भाई साहब? आपको चाहिए पेंसिल, तो पेंसिल पे क्लिक करिए, माउस को पेंसिल पे ले जाइए। ये ले गए भाई साहब माउस को और क्लिक मार दो, बहुत शानदार भाई साहब, क्लिक कर दिया आपने, बस एक बार क्लिक काफ़ी है। अब आप वर्क पेज पे लेके आइए, वर्क एरिया पे लेके आइए माउस को और लिखना शुरू करिए। ये देखिए, ये देखिए आपने पेंसिल सेलेक्ट करी है तो इस तरीके से चल रहा है। आपने ट्रायंगल टाइप का कुछ बना दिया है, ये आपकी पेंसिल काम कर रही है। अब आप बोलेंगे कि सर हमारी पेंसिल बहुत पतली है, हमें तो मोटा चाहिए, साइज बढ़ा लीजिए, नीचे ले जाइए और नीचे जाइए और नीचे जाइए और नीचे, यस क्लिक करिए। अब देखिए आपकी पेंसिल मोटी चलेगी। ये देखिए आपकी पेंसिल क्या चल रही है, मोटी चल रही है। चलिए बस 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 बस, तो बाहर आते हैं भाई साहब, आ गए बाहर। इरेजर टूल तो हर कोई जानता, बच्चा बच्चा जवाब देगा। This tool is use to erase, remove the drawing text and shape. कुछ भी हो, ड्राइंग है, टेक्स्ट है, लिखित हुआ है, शेप है, कोई शेप आपने बनाया है, उसको आप क्या करेंगे, इरेज कर देंगे। तो आइए इरेज करते हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिकल करते हैं। इरेज, इरेजर लाइए भाई, कहाँ इरेजर? ये है इरेजर, जा करके क्लोज कर दीजिए बस। तो इसको आप क्लोज कर देंगे। हम्म, तो क्या करना पड़ेगा आपको, इरेजर लेकर के इसको आपको ऐसे ऐसे हर पॉइंट पे आपको रगड़ना पड़ेगा, थोड़ी सी मेहनत लगेगी, या मेहनत नहीं करना है तो जैसे आपने पेंसिल चलाई है उसी की शेप के ऊपर इरेजर चला दीजिए तो मिट जाएगा। चलिए ये हो गया इरेजर। इरेजर के बाद पेंसिल टूल वापस पकड़ लो भाई साहब। अब इसके बाद क्या कह रहा है, अगला कलर टूल है। अगला कौन सा टूल है देखिए, हाँ fill with the colour tool. ये जो होता है क्लोज फिगर में कलर भरने के काम में आता है, और अगर आपका फिगर क्लोज नहीं है तो कलर बह जाएगा। कलर क्या हो जाएगा? बह जाएगा। चलिए माउस उठाइए, कलर टूल को पकड़िए। हाँ जी, ये लीजिए कलर के पास ये कलर टूल पकड़ लिया। कलर तो सिलेक्ट कर लो, देखो भैया कौन सा कलर लेना है। ओ येलो, चलो डाल दो भाई येलो को इसके अंदर। ओ आपने बाहर कर दिया भाई, अंदर करना था ना। एक minute, okay wait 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 wait. तो आप बैक करना है तो आप एक काम करिए, कंट्रोल जेड दबाइए, अंडू यानी कंट्रोल जेड। देखिए ये है, ये है, ये है, ये है, ये कंट्रोल और जेड, हम्म और जेड।
कंट्रोल
यस देखिए बैक हो गया एक स्टेप, और एक बार और दबा दीजिए, दो स्टेप बैक हो गया कंट्रोल जेड से, है ना। और आप चाहें तो ये अब देखिए, अब आपको कलर चेंज करना है तो आपने कौन सा कलर ले लिया, कलर आपने ले लिया है ऑरेंज ले लिया है, रेड ले लिया, और ये आपने डाल दिया। तो ये देखिए कलर बाहर बैकग्राउंड खुला हुआ है, तो यदि वहाँ पर आपको कलर चेंज करना है तो ये देखिए ये ग्रीन आपने कलर कर दिया है ना। मजे की बात, तो आप बढ़िया कोई भी कलर बना सकते हैं। अब इसको यदि बैक करेंगे, आप अंडू करना है तो कंट्रोल जेड से भी कर सकते हैं, बैक आना है तो एक बार और ये दो बार। ओके, जिससे आपको करना हो आप उससे कर लीजिए, चाहे तो माउस की सहायता से कर लीजिए, चाहे कंट्रोल जेड जिंदाबाद। अब आता है इसके भाई साहब टेक्स्ट टूल। कुछ आपको लिखना है किसी की ड्राइंग के ऊपर, आपको कहीं पर लिखना है तो आप टेक्स्ट टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। This tool is use to write in paint. आपको paint पे कुछ लिखना, आइए टेक्स्ट टूल का इस्तेमाल करते हैं। ये ले लीजिए जी टेक्स्ट टूल, टेक्स्ट टूल ले लीजिए, बट याद रखिएगा बच्चों, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, थोड़ा सा एक चीज़ आपको मुझे बतानी है, एक मिनट। हाँ देखिए, जानते हैं आपका कलर अभी कौन सा सिलेक्ट है, कलर वन कौन सा है, ग्रीन है। तो अगर आप पेंसिल लेंगे, पेंसिल लेते हैं तो आपकी पेंसिल कैसे चलेगी, ग्रीन चलेगी। कैसे चलेगी? ये देखिए मैं पेंसिल से लिख रहा हूं तो कैसी चल रही है, ग्रीन चल रही है। अगर आप ये कलर लेते हैं रेड, तो आपकी पेंसिल किस कलर की चलेगी, रेड कलर की। तो आप जो अभी मैं कौन सा टूल आपको पढ़ाने वाला हूं, टेक्स्ट टूल।
टेक्स्ट।
जी हाँ, तो टेक्स्ट सेलेक्ट करिए, चलिए सेलेक्ट करिए टेक्स्ट को, ये सेलेक्ट कर लिया टेक्स्ट। और टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के बाद वर्क एरिया पे आ जाइए, ये एरिया पे आ गए और यहाँ पर आपने क्लिक करा, लेफ्ट क्लिक कर दिया आपने, ये जी ये खुल चुका है आपका टेक्स्ट बॉक्स। क्या खुल चुका है? और इसमें आप कुछ भी टाइप करिए। जी ये जी भाई देखिए युवराज टाइप कर रहा है, अपना नाम टाइप कर रहा है, शायद यू वाई यू भी और आर ए जे, युवराज ने अपना नाम टाइप किया है, मगर ये बहुत छोटा दिख रहा है। दिख रहा कि नहीं दिख रहा है? ये छोटा दिख रहा है भाई साहब, इसको बड़ा किया जाए तो आप लिख चुके हैं तो पहले आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। आपने सिलेक्ट कर लिया, सिलेक्ट कर लिया, कैसे सिलेक्ट किया आपने? उसको ड्रैग करके, माउस को ड्रैग करके सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे साइज पे जाइए, साइज आपका अभी कितना है, 11 इंचेस है। कितना है? 11 पे साइज है, इंचेस नहीं बोलेंगे, कुछ और होगा ये। 11 पे आप साइज पे जा करके इसको 48 कर दीजिए। ओ माई गॉड, अब आप कहेंगे तो गायब हो गया भाई। ये क्यों गायब हो गया? क्योंकि उसकी साइज का टेक्स्ट बॉक्स छोटा था। टेक्स्ट बॉक्स क्या था? छोटा था, इसलिए गायब हो गया है। तो don't worry, चलो अपन दूसरी जगह लिख देते हैं। अब कितनी साइज है?
48 अब कितनी साइज़ है?
एट फोर्टी एट
तो चलिए फॉन्ट चलाइए, अब लिखते हैं। तो अब जो आएगा वो 48 साइज़ में आएगा। ये देखिए जी 48 साइज़ में आ चुका है ना। अगर आपको और बड़ी साइज़ लेनी है तो आप इसको तो क्लिक कर दीजिए, युवराज तो लिख चुके चुका है। और बड़ी साइज़ लेनी है, फॉन्ट पे जाइए, यहाँ पे क्लिक करिए जहाँ पे भी आपको लिखना है, साइज़ बड़ी करते जाइए भाई साहब। देखिए 72 साइज़ में, 72 में है।
सेवेंटी टू है।
और आपको कैसा लेटर चाहिए, कौन सी कौन से पैटर्न में लेटर चाहिए, कौन सी स्टाइल में चाहिए, अलग अलग स्टाइल लिखिए। जैसे मान लो ये स्टाइल देखो कितना बोल्ड दिख रहा है, दिख रहा है ना, कितना गाढ़ा गाढ़ा लेटर है ना, ऐसे टाइप में लिखेगा आपका नाम।
बोल मतलब हाँ।
देखिएगा युवराज बिल्कुल स्टाइल से, ये देखिए युवराज। अब आप कहेंगे कि सर मुझे युवराज दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि आपका टेक्स्ट बॉक्स छोटा है। इसको थोड़ा सा बड़ा करिए यहाँ से पकड़ के, ये मार्जिन है पकड़ के खींच दीजिए। ये देखिए युवराज आ चुका है और साथ में आप लिख सकते हैं इसके बाद में खंडेलवाल। ये देखिए कितना बढ़िया लिखा है भाई। ओके, गायब क्यों हो गया? क्योंकि छोटा था, इसको और बड़ा कीजिए। ओके, पूरा आ चुका है युवराज खंडेलवाल, है ना मजे की बात दोस्तों। तो ये युवराज खंडेलवाल अब आपको पूरा दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा टेक्स्ट बॉक्स आपका काम कर रहा है लिखने का। ओके, एनी प्रॉब्लम? तो यहाँ पे आपने युवराज खंडेलवाल लिख लिया। अब देखिए दूसरा टेक्स्ट बॉक्स बनाना है तो आप अपने माउस को ले जाइए, दूसरी जगह क्लिक करिए जहाँ पर आप बना चुके हैं। यस, दूसरी जगह कहीं भी ले जाइए, क्लिक कर दीजिए, क्लिक कर दीजिए, क्लिक कर दीजिए। हाँ यस, देखिए तो आपका टेक्स्ट बॉक्स खत्म हो गया यहाँ पे, और ये जो है अब आपका टेक्स्ट बॉक्स यहाँ का गायब हो गया। ओके, एक बार आप लिख लेंगे तो फिर वहाँ का टेक्स्ट बॉक्स आपको दोबारा नहीं मिलेगा, उधर का टेक्स्ट बॉक्स दोबारा आपको नहीं मिलेगा।
नहीं मिलेगा।
ओके, फिर आप इसको दोबारा कहीं इस पर कुछ एडिट नहीं कर सकते। देखिए आप यहाँ दबा भी रहे हैं तो नया टेक्स्ट बॉक्स बन रहा है, देख रहे हैं, और आपका पुराना टेक्स्ट बॉक्स नहीं है, है ना, ये आपका नया टेक्स्ट बॉक्स बन रहा है। समझ रहे हैं आप ना, कैसा टेक्स्ट बॉक्स है, नया टेक्स्ट बॉक्स, ठीक है ना। आप इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं अब। तो ये था क्योंकि आपका ये बन चुका है। चलिए वापस चलते हैं। तो आपने टेक्स्ट टूल देख लिया। अब देखिए ब्रशेस टूल। भाई साहब ब्रश तो हर कोई जानता है, ब्रश तो हम सुबह ब्रश करते हैं, और ब्रश में क्या होते हैं, बहुत सारे रहते हैं, धागे टाइप के रहते हैं ना उनको, है ना, ब्रश।
धागे
तो ब्रश में क्या होता है, paint जो होता है एक अच्छे टाइप में आता है ब्रश में, है ना, काफ़ी सारा paint आता है जब हम ब्रश करते हैं। देखो याद करो, हाँ यस यस, तो वही कैलीग्राफी वाले ब्रशेस आते हैं, अलग अलग ब्रशेस आते हैं।
वो पेन वाला पेन कैलीग्राफी वाला।
तो ये ब्रश है तो इसमें ज़्यादा paint आएगा, और कुछ ब्रशेस होते हैं जिनका जो माउथ होता है बिल्कुल वो अच्छा टाइप का होता है, तो उसमें आप मोटा पतला करके अपने ब्रश को जैसा इस्तेमाल करना चाहो वो कर सकते हो।
पेन टाइप भी होता है।
पेंटेबल कई टाइप के ब्रशेस होते हैं। घर में पुताई करने वाला ब्रश देखा होगा आपने, वो चौड़े माउथ का होता है, यस और नो।
दीवार में पोतने वाला, वो चौड़े माउथ का ब्रश होता है, बिल्कुल सही बात है। अलग अलग टाइप के ब्रश होते हैं। तो ब्रश टूल क्या, this tool is use to drop anything on free hand movement. The brushes tool has a different thickness option, we can change the thickness of the brush. तो ब्रश की आप थिकनेस चेंज कर सकते हैं। तो आ जाओ भाई, ये क्लिक करो पहले, ओके। अब ब्रश उठाते हैं, कहाँ है ब्रश? ये ब्रश है, ये देखिए ब्रश सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए क्लिक दबाइए, क्लिक करिए, लेफ्ट क्लिक, ओके लेफ्ट, अभी हमने लेफ्ट क्लिक नहीं करा है। चलिए ऊपर पहले क्लिक करना था, आपने ऑप्शंस खोल दिए, ये ये ब्रश हो गया सिलेक्ट। ये क्या हो गया, ब्रश आपका सिलेक्ट हो गया। अब आपको अगर आप ब्रश करोगे यहाँ पे तो देखो अपने आप जो है, ओके एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
उसी में जाके करना पड़ेगा।
पहले आप ब्रश लेना पड़ेगा आपको।
उसी में जाके।
तो अभी आपका जो सिलेक्टेड है वो पतला वाला पेंसिल सिलेक्टेड है।
पतला वाला पेंसिल।
अब देखिए आपको यदि ब्रश चाहिए तो जैसे आपने ये ब्रश सिलेक्ट कर लिया, अभी भी ये थोड़ा गाढ़ा है, ओके ओ यस, नहीं मैं ए, ये देखिए मैंने स्प्रे सेलेक्ट कर लिया।
ये पेन वाला।
क्या सेलेक्ट कर लिया है?
स्प्रे।
स्प्रे। तो ये देखिए ब्रश स्प्रे कर रहा है। तो जैसा आप सेलेक्ट करोगे ना वैसा वाला जो है, यहाँ पे युवराज मजे लेते हुआ ले देख रहे हो भाई, खेलता हुआ कंप्यूटर के साथ में। और तो आपको ये देखो भाई कैलीग्राफी दिख रहा है मेरे को, ऐसी तो कैलीग्राफी होती है इसमें से।
हाँ कैलीग्राफी।
ये देखिए कैलीग्राफी पेन होता है, ऐसा ही होता है ना। हाँ ये कैलीग्राफी पेन इस तरीके का होता करता है, बिल्कुल सही बात है। ये कैलीग्राफी पेन चल रहा है यहाँ पे। और देखते हैं भाई साहब क्या है, ये लेते हैं थोड़ा सा, ये मेरे को मार्कर टाइप का लग रहा है।
मार्कर ही लग रहा
ओ भाई साहब ये तो ऐसा है कि पूछो मत, टिक्का है ये तो, टिक्का, हाँ बहुत ज़्यादा बड़ा है ये तो, मतलब मैं इसको क्या बोलूँ, अरे बस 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 भाई, बस भाई, तुम तो आग ही लगा रहे हो।
हाईलाइटर जैसा।
चलो और देखते हैं, और देखते हैं, ये बड़ा वाला हो चुका है, है ना। ये छोटी वाली पेंसिल लें थोड़ा सा, ये मेरे को लग रही है, हाँ अरे ये तो बहुत हल्की है भाई, हल्की एकदम पेंसिल कलर टाइप है।
ये ये वो पेंसिल पेंसिल कलर।
चलिए ठीक है, तो काफ़ी सारे हमने देख लिए हैं। चलो अब बाहर चलते हैं, बहुत समय हो रहा है, फिर बाहर चलते हैं भाई। चलिए तो ये देखिए बाहर आ चुके हैं। अब बात करते हैं लाइन शेप की, मतलब इसमें हम this shape is use to draw line in any direction from top to bottom and from left to right. आ जाओ भाई, तो लाइन शेप यूज कर लेते हैं, देखते हैं लाइन शेप। ये बैठी है लाइन शेप, तो ये आपने लाइन शेप क्लिक कर लिया है। देखिए ऊपर जाके क्लिक तो आपने कर लिया, यहाँ पे जाना था आपको, क्लिक करना था। ये स्ट्रेट लाइन है, ये कैसी लाइन है, कर्व लाइन है, ये ओवल है, ये रेक्टेंगल है, ये ये भी थोड़ा सा रेक्टेंगल टाइप का है, ये कोई दूसरी शेप है, ये ट्रायंगल है। तो बहुत सारे शेप बने हुए हैं, देखिए कितने सारे शेप हैं।
और भी है।
और आप सीधे भाई साहब मैं तो लाइन दिखा रहा हूँ, तो ये देखिए लाइन ब्लैक कलर ले लूँ जिससे लाइन दिखाई दे। ये मैंने लाइन ले ली है और ये देखिए लाइन, ओके। इस पॉइंट से शुरुआत करी, इस पॉइंट पे एंड करी। अब मान लीजिए मुझे लाइन दूसरी वाली यहाँ से मुझे ट्रायंगल बनाना है ना, तो मैं ट्रायंगल बनाने के लिए लाइन को, एक सेकेंड जी, रुक जाइए हाँ ये पहले। और दूसरी लाइन लेने के लिए मैंने इसी पे रखा और ये यहाँ तक खींच दिया। ये लो जी, दूसरी लाइन बन गई। अभी देखिए आप ध्यान से ये जो लाइन ना, ये लाइन के ऊपर ये ये बना हुआ है। थोड़े से दिख रहे होंगे आपको गोले गोले, रुक जाओ भाई, थोड़ा दिखा दूँ तब तो दिखेंगे आपको। अभी उससे छोटे दिखते हैं हाँ अब दिख रहे हैं आपको। ये देखिए लाइन के कोने में छोटा सा गोला दिख रहा है ना। ये क्या कह रहा है कि अभी लाइन आपकी ना एडिट मोड में है मतलब आप इस लाइन को बड़ा छोटा कर सकते हो। ये देखो एरो आ गया आ गया ना। ये जैसे क्लिक करोगे तो इस लाइन को आप उठा के छोटी बड़ी जैसी चाहो वैसी कर सकते हो। अभी भी एरो बना हुआ है, अभी भी एरो बना है, मतलब आपकी लाइन आपकी लाइन फाइनल नहीं हुई है अभी।
इस पे क्लिक करेंगे तभी।
अभी आपकी लाइन जो है ना वो एडिट मोड में है। देखिए अभी भी दिख रहा है, दिख रहा है ना। तो अगर आप यहाँ पे कहीं पर क्लिक कर देते, ये देखिए एरो हट गया जी। अब आप कुछ नहीं कर सकते हो, अब आप कुछ, अब आप नई लाइन बनाना है तो चलिए ले जाइए इस वाली लाइन के ऊपर माउस को, इसके ऊपर रखिए एकदम, हाँ बिल्कुल ऊपर जोड़ दीजिए नीचे।
नहीं कर
क्या बात है भाई, शानदार शानदार चौंका दिया एकदम भाई आपने, तो मचा दिया एकदम कारोबार। और कितनी भी लाइन है अभी भी एडिट मोड में है, एडिट मोड में है तो इस लाइन को आप सरका सकते हैं। ये देखिए फॉर एप्पल बन चुका है ये तो, और इसको यहाँ लेके वापस आपने सेट कर दिया, बट सेट करने के बाद कहीं पर और क्लिक कर दोगे तो लाइन फिक्स हो जाएगी, अब कुछ होने वाला नहीं है। अब चलिए जी एक और लाइन बनानी है तो ये लीजिए भाई साहब, ये बन गई एक और लाइन। ओके तो सेट कर दिया, एक और लाइन बनाइए, ये एक और लाइन बन गई। ओके ये सेट कर दिया, एक और लाइन बनानी है आपको, ये लीजिए। तो ये देखिए आपके सामने कितनी अच्छी प्यारी सी मैंने ड्राइंग बना दी है। ये आपको ट्रायंगल पे ट्रायंगल, ट्रायंगल पे ट्रायंगल, ट्रायंगल पे ट्रायंगल दिख रहे हैं। तो भाई साहब ये हमारे पास आ चुका है आपका ट्रायंगल पे, हमने आपको समझा दिया क्या, लाइन शेप समझा दिया, समझा दिया ना। लाइन शेप आपके लिए क्लियर है। अब इसके बाद रेक्टेंगल शेप है, ओवल शेप है, राउंड रेक्टेंगल शेप है। राउंड रेक्टेंगल मतलब इसके कोने जो होते हैं राउंडेड हुआ करते हैं, कॉर्नर है ना, चोट नहीं लगेगी ना कोने पे, अच्छा फ्लैट है। ये पॉलीगन शेप है और ये कर्व शेप है। ओके, इन सभी के थोड़ी थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं, ये मज़ा भी आएगा हमको। चलिए भाई साहब, तो ये लाइन का कौन सा शेप है?
कर्व शेप।
ओहो भाई साहब ये, हाँ तो पहले इसको आप ऐसे कर दो, पहले क्या कर दो इसको ऐसे कर दो, फिर इसके बाद जहाँ मर्जी चाहो कर्व उठा खींचो बढ़ा दो।
अरे खींचो चाहो
ये देखो भाई साहब, इधर बढ़ाओगे तो इधर हो गए, ये तो डांस कर रही है, डांस डांस डांस। ये देखिए तो ये आपने क्या बनाया, कर्व।
थ्री डी लग रहा।
चलिए सर्किल बना लीजिए, ओवल बना लीजिए, ओवल खींच दोगे तो ओवल बन जाएगा, बराबर रख दोगे तो क्या बन जाएगा, circle बन जाएगा।
Circle
बड़ा करते जाइए, छोटा करते जाइए। क्लियर है जी? अच्छी अच्छी ज्योमेट्री बन जाएंगी। इसमें से गुड्डा गुड़िया बनाना है तो आप बना सकते हो। इसके अंदर एक आंख और दूसरी आंख जो है यहाँ पे रख दीजिए। समझ में आया जी? इस तरीके से आप मज़ेदार ज्योमेट्री बना सकते हैं। इसके बाद आपके पास रेक्टेंगल है, ये लीजिए भाई रेक्टेंगल। इसके बाद ये है अपना curved rectangle, ये देखिए कर्व्ड रेक्टेंगल है।
curved curve curved है
इसके बाद देखिए ये पॉलीगन, पॉलीगन शेप है, जैसा मर्जी हो।
पॉलीगॉन।
जहाँ मर्जी हो आप बना दीजिए और ये जैसे जोड़ेंगे अपने आप। तो जैसा पॉलीगन बनाना हो बना देंगे। ये ट्रायंगल दुनिया जानती है ट्रायंगल क्या है।
Triangle
ये राइट एंगल ट्रायंगल है। कौन सा ट्रायंगल है?
right angle diamond
ये 90 डिग्री बन रही है। ये rectangle है, डायमंड काइट बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं इसको? काइट बोलते हैं। ऐसा काइट बनेगा, ऐसा काइट बनेगा तो काइट बन गया ये। इसके बाद ये है pentagon.
pentagon pentagon
ये क्या है? pentagon के बाद है ये है राइट एरो। क्या है ये? राइट एरो। इसके बाद क्या है? लेफ़्ट एरो। आपने देखा ना शॉपिंग मॉल में?
hexagon
shopping mall में देखा होगा, बाथरूम इधर जाएँ, ऐसे कुछ रहता है। ये अप एरो lift में लगा होता है ऊपर जाने के लिए, नीचे आने के लिए down arrow है ना?
up up arrow down arrow
मज़ेदार मज़ेदार चीज़ें। ये देखिए, ये एक विशेष प्रकार का सिंबल है स्टार टाइप का।
star type
एक्चुअल स्टार ये है है ना? और ये देखिए क्रिसमस ट्री टाइप का। अच्छा ये भी इसमें क्रिसमस ट्री टाइप का है ये। और ये देखिए, जब किसी के दिमाग में आइडिया आता है तो एकदम से नहीं क्लिक होता है, कमेंट में आता है बिल्कुल।
comment में आता है। कमेंट
और ये भी कमेंट, दिमाग में आइडिया ये है एकदम दिमाग वाला आइडिया, ये नो।
नहीं, ये ये है ड्रीम वाला, दिमाग
और ओके, ये तो सपने वाला है। ये कौन सा वाला है?
सपने वाला।
सपने का आइडिया है। ये देखिए तो मज़ेदार है, बड़ा मज़ेदार है दोस्तों। हमने काफ़ी सारे शेप्स देख लिए हैं, और भी शेप्स हैं।
और भी
ओहो, शेप्स हैं। चलिए अगला शेप देखते हैं। वो दिल, दिल तोड़ के ना जा, मुख मोड़ के ना जा, गिरी गिरी बिजली गिरी।
लाइटनिंग स्टार
ओके, तो यस, दिल तो बना ही लिया अपने भाई साहब। और दिल किस कलर का होता है? रेड कलर का। तो हमने इसके अंदर रेड कलर भर दिया। मजा आ गया भाई, मजा आ गया। चलिए दोस्तों, तो अब देखते हैं आगे। रिसाइजिंग एन इमेज, एक इमेज को क्या करना है? रिसाइज करना है। किसी इमेज को क्या करना है? रिसाइज करना है। Resizing an image, resizing use to change the size of an image by making it shorter और longer. To resize an image follow the following steps and following instruction, following steps. Click on the home tab, इसके बाद सेलेक्ट कीजिए। Click the rectangular selection, select an image by dragging the mouse over it. Okay, इसको जो है आप जो है रिसाइज कर सकते हैं। आओ भाई, तो रिसाइज करते हैं अपनी इस इमेज को। ये लीजिए, तो ये आपने यहाँ, यहाँ पर क्या बनाया है? यहाँ पर आपने बनाया है एक दिल, और इसको आपको रिसाइज करना है। क्या करना है? रिसाइज करना है। देखिए वैसे आप रिसाइज नहीं कर सकते क्योंकि अभी आपका लॉक हो चुका है।
लॉक हो चुका।
अगर आप पेंसिल पे भी जाएंगे तो पेंसिल यहाँ वहाँ तो चलेगी, मगर उससे कुछ कर नहीं सकते आप, इसको बिगड़ जाएगा, खराब हो जाएगा। इसके ऊपर कुछ गलती से आपने ड्रॉ कर दिया, जैसे ये लीजिए ड्रॉ कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगा। तो आप मैं अंडू कर दूं, ये देखो अंडू हो गया। क्या करना है आपको? होम टूल, होम पे तो हम बैठे ही हैं भाई साहब। ये फाइल है, ओके फाइल से बाहर आओ भाई। ये होम आ गया, होम पे तो ही है। होम पे जाके लेना आपको सिलेक्ट टूल। कौन सा टूल लेना है? Select tool. तो सिलेक्ट में काफ़ी सारे सिलेक्शंस हैं। देखिए रेक्टेंगल सिलेक्शन अपने आप डिफॉल्ट रेक्टेंगल लेगा। अच्छा, फ्री फ्रॉम सिलेक्शन मतलब कैसा भी ले सकते हैं ये, समझ गए ना? मतलब रैंडम ऊपर नीचे कैसा भी ले सकते हो, मतलब कर्व सिलेक्शन भी हो जाएगा।
आपको फ़िलहाल मैं रेक्टेंगल सिखा रहा हूँ। ये देखो जी, तो रेक्टेंगल में पूरा ले लिया, ये ले लिया, ये। तो ठीक है, पूरा आ गया दिल दिल आ गया, ये दिल आ गया है। ओके, तो ये सिलेक्ट हो चुका है। ये क्या सिलेक्ट हो चुका है।
हो चुका है।
अब आप इसको कहीं भी ड्रैग कर सकते हो। ये लो जी, मैंने यहाँ लगा दिया। ये देखो लाइट छिप गई। मैं यहाँ चाहूँ तो यहाँ ले जाऊँ, मैं यहाँ चाहूँ तो मैं यहाँ ले जाऊँ।
व्यूज़ का वेपन छुप गया।
यस, ज़्यूस का वेपन छिप गया, मैं चाहूँ तो इसे ले जाऊँ। ये देखिए ज़्यूस का वेपन मैंने छिपा दिया है। अब आप कहेंगे सर दिल को थोड़ा बड़ा करो, तो ये हो गया दिल बड़ा। यस और नो, ये दिल क्या हो गया है, बड़ा।
यस बड़ा।
आप कहेंगे सर दिल को थोड़ा पतला कर दो, तो ये लीजिए दिल पतला हो गया और पतला हो गया, ये तो दिल बहुत पतला हो गया, ये थोड़ा मोटा हो गया, हो गया ना। आप कहेंगे सर दिल को हर तरफ से, तो हर तरफ से ये देखिए दिल को इस तरफ से आपने कर लिया। तो आप देख रहे हैं ड्रैग कर सकते हैं, बराबर कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं जी। ये जो इसके आपके पास ये जो मार्जिन दिख रहे हैं, ये मार्जिन टूल्स यहाँ पे किनारे पे ये बताते हैं कि आप इसको आगे पीछे बदल सकते हैं। आ गया जी समझ में, कोई दिक्कत? तो ये देखिए हमने क्या पढ़ लिया, हमने देख लिया है सिलेक्ट टूल देख लिया है। ओके, एनी प्रॉब्लम? ये हो गया सिलेक्ट टूल। ये क्या हो गया?
सिलेक्ट
सब कुछ करने के बाद अगर आपको रिसाइज दबा देंगे आप, रिसाइज है ना, तो सिलेक्ट से आप इसको रिसाइज मतलब फिर से रिसाइज भी कर सकते हैं। देखिए मतलब आप अपने मन मुताबिक इसको रिसाइज कर सकते हैं। जैसे ये, ये तो अपना चलिए अभी सिलेक्ट चल रहा है, इसको इधर ले आइए, चलिए। और अब अपन को इसको रिसाइज करना है कि तो कितने में रिसाइज करना है, देखिए ये बताएगा कि हॉरिजॉन्टल कितना खींचना है परसेंटेज में और वर्टिकल यानी कि ऊपर नीचे। देखिए हॉरिजॉन्टल क्या होता है, हॉरिजॉन्टल होता है ऊपर दाएँ बाएँ, और वर्टिकल मतलब ऊपर नीचे।
दाएँ बाएँ ऊपर नीचे।
तो मान लीजिए हॉरिजॉन्टल में आपको ये चाहिए 50%, तो आपने यहाँ 50 डाल दिया। वर्टिकल में भी आपको चाहिए 50%, मतलब आधा कर देंगे। ये लो भाई साहब, तो 50% मतलब जितना था उसका 50% यानी आधा आधा हो गया। क्या हो गया?
आधा आधा।
तो इसे रिसाइज बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे?
री साइज़
जी हाँ, ये देखिए रोटेट लिखा हुआ है, तो रोटेट बाई 90 डिग्री ये कर दो भाई, रोटेट हो गया। एक बार और कर दो तो ये हो गया, नीचे हो गया। एक बार और कर दो तो ये हो गया। मतलब ये रोटेट हो रहा है, जैसे 9 का कांटा, 12 वाला, 12 वाला कांटा जो होता है घड़ी का, 9 पे जाता है, 3 पे जाता है, 3 के बाद 6 पे जाता है, 6 के बाद 9 पे जाता है।
पैटर्न में बदल सकते
तो इसको बोलते हैं घड़ी की डायरेक्शन में क्लॉकवाइज। क्या होता है?
क्लॉकवाइज
क्लॉकवाइज। अब आइए फ्लिप कर देते हैं। ये देखिए ये ऊपर नीचे हो गया, फ्लिप वर्टिकल हो गया।
ऊपर नीचे।
और अगर आप इसको फ्लिप वर्टिकल कर दें, वापस आ गया। हॉरिजॉन्टल फ्लिप करने पर कोई फर्क नहीं आएगा भाई, क्योंकि ये सिमेट्रिक फिगर है, यस और नो, इसलिए हॉरिजॉन्टल फ्लिप करने पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
हाँ।
समझ रहे हैं? हॉरिजॉन्टल फ्लिप करने पर कोई नहीं होगा, क्योंकि दिल को अगर इधर पलट दोगे तो दिल ही रहेगा, यस और नो, ठीक है ना।
हाँ।
बट यदि देखिए आप, मैं इसको थोड़ा सा पहले चेंज कर दूं, अब मैं इसको यदि हॉरिजॉन्टल फ्लिप करता हूं तो अब ये बदल जाएगा।
हाँ।
ओके, अब ये बदल जाएगा।
इससे भी साइड हो जाए।
ओ भाई, मैंने सिलेक्शन टूल हटा दिया है तो मुझे फिर से सिलेक्ट करना पड़ेगा, तब होगा इसका कुछ। ये लीजिए जी, सिलेक्ट कर दिया, अब कुछ होगा क्योंकि मैंने सिलेक्शन टूल हटा दिया था। तो मैं क्या कह रहा था भाई साहब, पहले इसको रोटेट कर लो, कर लिया रोटेट।
और
अब देखो मैं फ्लिप करता हूँ, ये लो, आया समझ में फ्लिप का मतलब? ये फ्लिप है, क्या है फ्लिप, समझ गए ना? जैसे हम अपनी हाथ की गदेली को फ्लिप करते हैं ना, हाथ की हथेली को इधर उधर, तो लेफ्ट राइट वाली उंगली लेफ्ट में हो जाती है, लेफ्ट वाली राइट में हो जाती है, तो इसको बोलते हैं फ्लिप टूल।
राइट
तो आ रहा है दोस्तों मजा, तो ये कहलाता है फ्लिप टूल। आइए देखते हैं तो क्या था भाई ऊपर, इसको अपन ने कर दिया रिसाइज कर लिया, क्लिक, ओके। तो रेक्टेंगल सिलेक्शन देख करके हमने फिर रिसाइज भी देख लिया, क्लिक ऑन रिसाइज और उसके बाद एक डायलॉग बॉक्स आएगा। ये आ गया था डायलॉग बॉक्स। डायलॉग बॉक्स में हॉरिजॉन्टल वैल्यू डाल दीजिए, वर्टिकल वैल्यू डाल दीजिए, select a maintain aspect ratio, ratio मतलब जितनी चाहिए आपको, और इसके बाद ओके कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए अब बात करते हैं skewing an image.
Image
Okay, skewing an image मतलब इस, इस इमेज को जो है स्क्यू करना थोड़ा सा, है ना। चलिए देखते हैं इमेज को स्क्यू करना मतलब थोड़ा सा एक तरीके से इमेज को हल्का सा थोड़ा सा मोड़ने टाइप का खेलेंगे इसको। पहले एक काम करो, अपन थोड़ा सा इसको चेंज कर लेते हैं, रोटेट में जा करके रोटेट लेफ्ट कर लो, ये सही हो गया है। ओके, अब स्क्यू करना अपन को, क्या करना है इसको स्क्यू करना है।
क्यू
तो मैं आपको दिखाता हूँ कि स्क्यू क्या होता है। स्क्यू सबको आप समझ में आएगा। जैसे मान लीजिए आपको ये जो दिल है इसको थोड़ा सा डिस्टर्ब करना है, यहाँ पे मैं स्क्यू कर देता हूँ ट्वेंटी परसेंट, देखो जरा सा, अब आप देखिएगा, ओहो अब आया समझ में, खिंच गया, बिल्कुल सही है।
खिंच गया।
तो हॉरिजॉन्टली आपने क्या कर दिया, स्क्यू कर दिया है। ओके, और थोड़ा सा यदि आप इसको और ज़्यादा खींचना चाहें, ओके, पहले पहले बैक कर लीजिए, इसको कैंसिल करिए, बैक कर लीजिए।
फिफ्टी
ये देखिए अब आप जो है इसको सिलेक्ट कर लीजिए, सिलेक्ट पहले मुझे करना पड़ेगा, ये मैंने सिलेक्ट कर लिया है। और अब आप इसको फिर से क्या करना चाहते हैं, अब आप इसको स्क्यू करना चाहते हैं तो रिसाइज में जाइए, फिफ्टी परसेंट कर दीजिए।
फिफ्टी परसेंट
तो देखिए दिल तो दिल का दिवाला ना निकल आए भाई, ये देखिए फिफ्टी परसेंट कर, ओ भाई गॉड, ये दिल टेढ़ा हो गया।
ओ भाई।
<laughs> तो यहाँ पे देखा आपने दोस्तों क्या हुआ, बड़ी खतरनाक चीज़ हुई है। यहाँ पे देखा आपने स्क्यू करने पर ये हो गया है। तो स्क्यू करने पर आप मज़े ले सकते हैं। ये देखिए इमोजी के साथ क्या हो गया, इमोजी टेढ़ी हो गई है। तो स्क्यू करने के लिए क्या कर सकते हैं, by using skew command the image get stretched. हाँ भाई क्या हो गई, स्ट्रेच फ्रॉम वन एंड, और दूसरा एंड क्या रहता है, सेम रहता है। एक कोना तो सही रहता है मगर दूसरा कोना क्या हो जाता है, खिंच जाता है। Okay, to skew an image following this step, click on the home tab, select करिए, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन पे जाइए, इमेज ड्रैग करिए, सेलेक्ट द इमेज, है ना, इमेज को सेलेक्ट करिए, उसके बाद रिसाइज ऑप्शन पे जाइए, फिर स्क्यू पे जाइए, स्क्यू पे आप अपना जो है वैल्यू डालिए, जीरो से लेके कितने, 89 के बीच में, ज़ीरो से लेके 89 के बीच में, और हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल बॉक्स जिसमें डालना हो आपको डालेंगे। अगर आप ऊपर वाले में डालेंगे ऊपर तरफ से खींचेगी, और अगर आप हॉरिजॉन्टल में डालेंगे तो दाएँ बाएँ खींचेगी। यस और नो। और इसके बाद ओके कर दीजिए तो आपकी जो इमेज है इसकी होके अपीयर हो जाएगी। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब आइए फ्लिपिंग की बात करते हैं। तो फ्लिप तो आपने देख लिया, मैंने आपको फ्लिप करके भी बता दिया कि कैसे होता है। Flip command is use to get mirror image. Flip आपने देखा था, हाथ ऐसा है सामने तो उल्टा हो जाएगा, दाएँ का बाएँ, बाएँ का दाएँ। ड्राइंग हॉरिजॉन्टल ये ली वर्टिकली, मतलब फ्लिप आप जैसा चाहो, या तो आप हॉरिजॉन्टल कर लो या वर्टिकली कर लो, वैसा फ्लिप हो जाएगा। Click on the home tab, click on the start, choose the rectangle selection. हाँ भाई सेलेक्ट कर लिया, वही dragging mouse over it. Okay, तो क्या करना है आपको एक बार फिर से बताता हूँ। इसके बाद जाना है ओके, और इसके ऊपर जो है जा करके आपने सेलेक्ट करने के बाद में आपको जो है इसके बाद आपको यहाँ पर जा करके फ्लिप करना है। ओके, फ्लिप वर्टिकल या फ्लिप हॉरिजॉन्टल, आपने फ्लिप वर्टिकल कर दिया, फ्लिप हॉरिजॉन्टल कर दिया, जैसा करोगे वैसा हो जाएगा। यस, तो ये हो फ्लिप तो हम पहले ही सीख चुके हैं। Click on the rotate, you will see option to the flip और फ्लिप हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, जैसा आपको मन हो वैसा ले लो। जैसे ये देखिए यहाँ पर इसने वर्टिकल फ्लिप किया, कौन सा फ्लिप किया है, तो अपन भी वर्टिकल क्यों ना कर लें भाई साहब।
वर्टिकल
ये लिखिए सेलेक्ट तो कर लिया, और इसके बाद हम गए हैं यहाँ पर रोटेट में फ्लिप वर्टिकल, ये देखिए दिल नीचे हो गया, हो गया ना। चलिए अब इसके बाद है रोटेटिंग एन इमेज। तो रोटेटिंग में मैंने सीख सिखा दिया आपको रोटेट करना। Rotate command is use to change the position of the drawing at the different angle. To rotate an image following the follow the following step. Home tab पे जाना है, सिलेक्शन को दबाना है, सिलेक्ट टूल को दबाना है रेक्टेंगुलर सिलेक्शन पे, और इमेज को ड्रैग करना, वही ले करके आना है नीचे, और इसके बाद यहाँ पे रोटेट पे दबा देना जैसे आपको रोटेट करना है।
फोर
Rotate image right by 90 degree, तो 90 डिग्री पे आपने रोटेट कर लिया था इमेज को, यस और नो। अब जैसे जैसे आप एक बार और रोटेट करते जाएँगे, रोटेट राइट या रोटेट लेफ्ट, ऐसे आपके एंगल बदलते जाएँगे। You will see three options to rotate. Click the rotation directions you want, for example 90, 180 and 270। तो देखिए अपने पास जो ऑप्शन यहाँ पे आ रहे हैं, यदि मैं रोटेट की बात करूँ तो ये देखिए rotate right 90 degree, rotate left 90 degree, rotate 180 degree. Okay, clear हो गया, समझ में आ गया ना। तो इतने एंगल से आप जो है रोटेट कर सकते हैं। ये देखिए रोटेट आपने कितना कर दिया, राइट कर दिया, ये लेफ्ट कर दिया, एक बार और लेफ्ट कर दो, ये लेफ्ट कर दो, कर दिया। और 180 डिग्री से रोटेट कर दोगे तो पूरा का पूरा घूम जाएगा। ये देखो इधर का उधर हो गया, समझ गए ना।
इधर
हाँ इधर का उधर 180 डिग्री मतलब स्ट्रेट लाइन, यहाँ से चल के यहाँ तक। अगर 180 मैं बना देता हूँ आपको बता, बिल्कुल वही हॉरिजॉन्टल ही होता है एक तरीके से।
हॉरिजॉन्टल
ये देखिए 180 का मतलब ये होता है, मतलब ए था और ये बी था। अगर आपने पूरा इसको घुमा दिया एक राउंड, यहाँ से यहाँ घुमा दिया, तो देखिए घूम करके बी इधर आ जाएगा और ए इधर आ जाएगा। इसको बोलते हैं रोटेट बाई 180 डिग्री, और इसको आप फ्लिप हॉरिजॉन्टली भी बोल सकते हो।
बोलो आगे समझ में? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। ये हो गया। अब इसके बाद है जूमिंग एन इमेज। आइए एक इमेज को जूम करना, किसको क्या करना, इमेज को जूम करना। The zoom command is use to get a bigger and closer view of the image by using zoom in and zoom out feature. The to zoom in the feature, yes, click on view tab, click on the following option, click zoom in closer view, okay, and click zoom out to reduce the zoom level. चलिए भाई साहब, तो पहले क्या करना पड़ेगा, ये व्यू टैब पे आते हैं। तो ये हमारे पास में सबसे पहले मेरे ख्याल से पिक्चर को हम सेलेक्ट कर लें। ये हमने पिक्चर को क्या कर लिया, सेलेक्ट कर लिया है। अब इसके बाद हम व्यू पे आ चुके हैं। व्यू पे आने के बाद देखिए जूम इन, ओहो पूरी पिक्चर जूम हो रही है भाई, पूरा पिक्चर ही जूम हो रहा है। जूम आउट करने के बाद पूरा पिक्चर ये देखिए जूम आउट हो गया। ओके, तो जूम इन है और ये क्या है, जूम आउट है। ठीक है, तो आपने देखा इस तरीके से जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। बच्चों एक ऑप्शन यहाँ भी होता है जूम इन का, ये नीचे पे होता है, तो आप इधर से भी जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। दिख रहा है आपको, ये नीचे, ये देखिए, तो यहाँ पे भी आप जूम इन और जूम आउट यहाँ से भी कर सकते हैं।
आइए
बोलो यस, तो राइट बॉटम से भी आप कर सकते हैं, बॉटम राइट से।
राइट बॉटम से
तो वापस चले जाते हैं, होम पे आ गए हैं। चलिए जूम इन जूम आउट अपन ने सीख लिया है। तो click on the zoom in to see the closer view, click on the zoom out to see the smaller view या जूम लेवल रिड्यूस करने के लिए। टेक फंडा क्या कह रहा है, use the shortcut control plus page up to zoom in image and control plus page out to zoom down image. वाह भाई, नई बात पता चल गई, कंट्रोल प्लस पेज अप। तो देखिए कंट्रोल दबाना है और आपको पेज अप दबाना है, तो ढूंढना पड़ेगा भाई पेज अप कहाँ है। तो आप इस वाले कीबोर्ड पे आइए, कंट्रोल ये है और पेज अप ये है, तो ये मैंने कंट्रोल दबाया और पेज अप, ये देखिए बड़ी हो रही है, और कंट्रोल दबा के पेज डाउन दबा रहा हूँ तो ये क्या हो रही है, छोटी हो रही है। आइए और समझ में ना, तो कोई बोले बड़ी कैसे होती है, तो कंट्रोल प्लस पेज अप, और छोटी कैसे होती है, कंट्रोल प्लस पेज डाउन। है ना जी मजे की बात। आइए बात करते हैं क्रॉपिंग एन इमेज, किसी इमेज को क्रॉप करना, किसी इमेज को क्रॉप करना।
क्रॉप ये पेज अप पेज डाउन
तो क्रॉप, हाँ पेज अप पेज डाउन ये है, ओके। तो इसमें ऐसा होता है, इधर पे होता है ऊपर लेफ्ट राइट साइड में, ओके। तो क्रॉपिंग इमेज, किसी इमेज को क्रॉप करने का मतलब क्या होता है, उसके कुछ हिस्से को काटना, कुछ हिस्से को काटना। आइए तो क्रॉप कैसे करते हैं, देखिए crop command allows you to clear everything outside in selected area after cropping only selected part. तो या तो आप पूरा का पूरा क्रॉप कर दो, या तो कुछ पार्ट आप इसका गायब कर दो, या सारा पार्ट गायब कर दो, आपकी मर्जी। तो क्रॉप के लिए क्या करना है, होम टैब पे जाना है, सेलेक्ट पे जाना है, select the part of the image you want to see and click crop. चलिए देखिए हम आपको करके दिखाते हैं। ये गए अपने पास में, ओके, होम टैब पे गए हैं, ओके, और ये पहले आपने, एक मिनट जी भाई साहब, एक पहले आपने सेलेक्ट किया, क्या किया आपने, ये देखिए मान लीजिए आपने इतना पार्ट सेलेक्ट कर लिया, कर लिया।
ये ये भी
और जैसे ही आप क्रॉप दबाएँगे, ये लो भाई, उतना सा ही पार्ट आपकी ज़िंदगी में, आप इसको बड़ा कर लो, छोटा कर लो, जो भी करना हो कर लो। समझ में आया कि नहीं आया? पूरी पेज आपकी पुरानी वाली कोई काम की नहीं है, वो पुरानी वाली पेज हट गई। पुरानी वाली पेज आपका वर्क अब केवल इस इमेज पे होगा।
हट गई।
बोलो आ रहा समझ में कि नहीं आ रहा है? आ रहा है ना? और ये देखिए कॉर्नर पकड़ के अपना पेज चाहो तो बड़ा कर लो, मजे की चीज़, ये मैंने बड़ा कर दिया। ओके, एनी प्रॉब्लम आ गया समझ में? तो क्रॉप का मतलब आपको समझ में आ गया। फिर से एक बार क्रॉप करते हैं। देखो भाई, सिलेक्ट किया आपने, ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद आपने इतना पार्ट निकाल लिया, इतना पार्ट आपने निकाल लिया, ये इतना पार्ट आपने निकाल लिया।
हाँ।
अब कर दो क्रॉप। ये देखो अब पूरा नया पेज खुल चुका है, आपको इस पे काम करना है, इसको बड़ा कर लो भाई। ये देखिए, है ना मजे की बात। तो ये कहलाता भाई साहब क्रॉप टूल। तो इस तरीके से आप इसको क्रॉप कर सकते हैं। ओके, तो क्या लिखा है, crop command allows you to clear everything outside the selected area. After cropping only selected part of the image is visible. To crop image the following steps, click on the home tab, click on select, select the part image you want to see and click on crop. आगे बात समझ में। अब इसके बाद है कॉपिंग एंड पेस्टिंग। क्या है कॉपिंग एंड पेस्टिंग? आइए देखते हैं कॉपी और पेस्ट करना है। आपको बहुत ही सिंपल है कॉपी और पेस्ट करना। देखिए पहले मैं समझा देता हूँ, फिर मैं इसको पढ़ दूंगा। ये देखिए ये आपके पास चीज़ है। ओके, आपने इसको इतने पार्ट को चलिए ये क्या कर लिया, सेलेक्ट कर लिया, फिर आपने राइट क्लिक करना है। क्या करना है, राइट क्लिक करके कॉपी कर दो। राइट क्लिक करके क्या कर दो, कॉपी। और फिर जहां पर पेस्ट करना हो आप वहां पे जाइए और आप पेस्ट दबा दीजिए। उसी पर देखिए तो देखिए दो हिस्से हो गए। ओके, हो गए दो हिस्से ना। अगर आप एक बार फिर से इसकी कॉपी कर लीजिए, ये आपने कॉपी कर ली और एक बार फिर से क्या कर लीजिए, पेस्ट। तो देखिए तीन हिस्से हो गए हैं, हो गए, देख रहे हैं। तो कॉपी पेस्ट से मतलब वही वही चीज़ आप जितने बार चाहें तो आपको उतने बार आ जाएगा। देखिए यहाँ पर ये देखिए कॉपी पेस्ट कर दिया इसने, तो इसको एक बार था, फिर दो बार था, फिर तीन बार था, जितने बार आपको चाहिए है वो आप कर लोगे। ओके, थोड़ा सा एक मज़े की एक्टिविटी करते हैं यहाँ पे। चलिए आपने पेन लिया, जल्दी से एक माउस बना, गोला बनाइए, एक गोला हाथ से फ्री हैंड बना लीजिए। अभी किस पे, इस पे है, तो आपको जल्दी से पेंसिल ले ली। चलिए बनाइए। ओके, बस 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 मिला दीजिए इसको। ओके, इसके अंदर कोई कलर भर दीजिए। तो कलर भरने के लिए कहाँ पे जाएंगे आप, ये इस पे जाएंगे और आपने येलो कलर भर दिया, भर दिया। अब देखिए आपको यदि यही टूल बार बार चाहिए तो चलिए सेलेक्ट पे जाइए, नहीं ऊपर नहीं, उसी पे क्लिक कर दीजिए। हाँ वो ऑलरेडी सेलेक्ट हो गया। चलिए इस पे आइए, हाँ क्रॉप करिए, बस, हाँ ये ठीक है, रुक जाइए। अब अब इसके बाद राइट क्लिक करिए, राइट क्लिक, राइट क्लिक। अरे भाई आपने कहाँ पे राइट क्लिक करना था, उसके ऊपर करना था राइट क्लिक आपको ना। हाँ बस, हाँ अब इसके ऊपर राइट क्लिक करिए, कॉपी करिए। ओके, अब फिर से कहीं कहीं, हाँ ये तो अभी सेलेक्ट है, वो छोड़ दीजिए उसको। हाँ अब कहीं भी माउस ले जाइए, अब राइट क्लिक करिए, ऊपर ले जाकर, हाँ यहाँ, हाँ बाहर बाहर बाहर, हाँ चलिए राइट क्लिक करिए और पेस्ट कर दीजिए।
ये देखिए, दो आ चुके हैं आपके पास, यस और नो, है ना?
हाँ।
ये दो आ गए आपके पास में, एक ये है और एक ये है। आपको और चाहिए तो आप फिर से ले जाइए कहीं पर भी, पेस्ट कर दीजिए, ठीक है ना? अच्छा एक बात मैं आपको बता दूँ, अगर आप एक बार कॉपी कर चुके हो तो लगातार कितने बार भी पेस्ट करोगे वही वही आएगा। आपको बार बार कॉपी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपकी मेमोरी में ऑलरेडी वो कॉपी है। एक बार देखिए, बिना कॉपी मैंने नहीं करा अभी, एक बार कॉपी हो चुका है ना। ये लीजिए, माउस उठाइए, राइट क्लिक करिए, ओके पेस्ट कर दीजिए। ये लीजिए, चौथा आ गया ना। मतलब यदि एक बार आप कॉपी कर चुके हैं तो आपको दस बार कॉपी करने की जरूरत, हाँ कॉपी का नहीं आएगा, कॉपी का ऑप्शन क्यों नहीं आएगा भाई?
कॉपी का ऑप्शन भी नहीं आ रहा।
अगर आप इसके ऊपर क्लिक करके आएँगे तो आएगा कॉपी का ऑप्शन। ये देखिए कॉपी का ऑप्शन आया, ओके। क्यों नहीं आया मालूम? क्योंकि वो सेलेक्ट नहीं है, क्योंकि वो सेलेक्ट नहीं है।
नहीं।
जी हाँ, इसलिए नहीं आया। अब यदि आप सेलेक्ट कर लेते हैं, देखिए ये सेलेक्ट किया, अब देखिए कॉपी का ऑप्शन आ जाएगा। ये देखिए कॉपी का ऑप्शन आ गया ना, यस। बट यदि आपने पेस्ट कर दिया यहाँ पे जाके, ये लीजिए, तो कॉपी का ऑप्शन हट गया।
नहीं आएगा।
समझ में आया ना? अब ये देखिए कॉपी का ऑप्शन हट चुका है। क्लियर हो गया? तो इस तरीके से हम लोग कॉपी पेस्ट किया करते हैं, बड़े मजे की चीज़ है ये, कोई दिक्कत?
हम्म,
तो चलिए भाई, select on the home tag, click on star, select, select on the image by dragging the mouse over it, ये हो गया है, ठीक है ना। और इसके बाद click on the copy from the clipboard, आप क्लिप बोर्ड से भी कॉपी कर सकते हैं, and paste from the clipboard group, और क्लिप बोर्ड ग्रुप से जो है आप वहाँ पे वो कर सकते हैं, ठीक है ना, सेलेक्ट कर सकते हैं। एक सेकंड थोड़ा कुछ देखें इसमें, सेलेक्ट करके, यस, ठीक है। चलिए तो इस तरीके से ये देखिए यहाँ पे कॉपी दिख रहा है, यहाँ पे क्या दिख रहा है, कॉपी दिख रहा है। तो यहाँ से आपने इसको कॉपी कर लिया, कर लिया, और इसके बाद आप इसको पेस्ट कर दीजिए। ये देखिए पेस्ट होता जाएगा, जितने बार पेस्ट मारेंगे उतने चार पाँच छः, अब आपको छः हो गए सर, ठीक है। अरे भैया वहीं वहीं पे आ रहे हैं, देखना, ये देखो एक, ये, अरे भाई साहब रुको तो, ओके अब मैं नहीं निकाल पाऊंगा क्योंकि सिलेक्ट हो चुका है वो, ठीक है ना, क्लियर हो। पेस्ट, ये देखो अलग हो गया, दूसरा हो गया, फिर पेस्ट, ये तीसरा लेयर अलग होगा, फिर पेस्ट, ये चौथी लेयर अलग हो गई, हो गई ना। तो जितने बार पेस्ट दबाते जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी वो अभी कॉपी में है, समझ रहे हैं आप, तो इसलिए वो अलग अलग होता जाएगा। एनी प्रॉब्लम, कोई दिक्कत बन जाएगा ना। चलिए आगे चलते हैं। हम्म, तो कॉपी हो गया है, कॉपी हो गया, पेस्ट भी हो गया है। The duplicate image will be on the top left corner of the drawing area. जो आपका ड्राइंग एरिया है, जितनी भी इमेज लेंगे वो टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे, मतलब यहां पे आ जाएगी। ओके, कहां पे आ जाएगी? टॉप लेफ्ट कॉर्नर, मतलब यहां पे। ओ भाई पेंसिल आ जा भाई, पेंसिल आ गई, ओके कलर चेंज ये आ गई। तो जो आपकी इमेज है वो कहाँ जाएगी? टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे, मतलब ऊपर। बोलिए आ गया समझ में ना, कोई दिक्कत? चलिए ओके, अब बात करते हैं cutting and pasting. Cutting and pasting तो मेरे ख्याल से कट और पेस्ट तो सीख लिया अपन ने।
pasting
अच्छा कट करना भी अपन ने कॉपी पेस्ट सीखा है, अब अपन को कट पेस्ट सीखना है, समझ रहे हैं? तो चलिए, cut and paste feature is use to delete the image from the original position. देखिए कॉपी पेस्ट में क्या होता है कि जो चीज़ आपकी पुरानी है वो तो वहां पे रहती है, जो चीज़ आपकी पुरानी है वो वहां पे रहती है और नई वाली भी आ जाती है।
रहती है।
तो अब कट पेस्ट में क्या होता है, जो चीज़ पुरानी जहाँ पे थी वो नहीं रहेगी, उसको ही आप नई जगह पे ले जाएंगे। चलो नया पेज लेते हैं, कंट्रोल एन दबाइए नया पेज के लिए, कंट्रोल प्लस एन, कंट्रोल दबाइए, दबाइए कंट्रोल और एन दबा दीजिए। जी हाँ, नया पेज आ गया। पूछ रहा है क्या आप पुराने वाले को सेव करना चाहते हैं? नहीं, हमें सेव नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं कट एंड पेस्ट का कमाल देखते हैं। तो कोई सी बढ़िया सी मैं ड्राइंग बना लेता हूँ। मैं एक सर्कल बना लिया मैंने, ये लीजिए जी सर्कल बना लिया मैंने इसके अंदर। ओके, इसके अंदर मैंने इसकी ये काली काली आंखें टुरुरु, और ये देखिए मैं इसके अंदर भर देता हूँ कलर लाल लाल, और इसके अंदर ये, ठीक है जी, ये मेरे पास है। और आप इसको क्या करना चाहते हैं, कट एंड पेस्ट। क्या करना चाहते हैं?
कट एंड पेस्ट
तो भाई साहब कट एंड पेस्ट करना है। आप देखिए आप कैसे करेंगे इसको कट एंड पेस्ट। ओके, तो कट करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, चलिए आइए पढ़ते हैं। यस, वही काम है, होम टैब पे जाएंगे, क्लिक ऑन सेलेक्ट, सेलेक्ट करना पड़ेगा। Okay, select the image by dragging the mouse over it, और ड्रैग करके आपने उसको पहले सेलेक्ट कर लेना है, फिर उसके बाद आपको कट दबाना है, वहाँ से डिस्पेयर हो जाएगी, क्लिप बोर्ड में चली जाएगी, और उसके बाद पेस्ट ऑप्शन दबा देंगे तो वो वहीं चली जाएगी। आ जाओ भाई, देखो इतना कठिन कठिन लिखा है और मैं आपको बिल्कुल सिंपल बता देता हूँ कैसे होती है। ये देखिए आपने गई, सबसे पहले आपको लेना है सेलेक्ट करना है, तो सेलेक्ट करना है तो सीधे यही दबा दो, नहीं तो यहाँ पे रेक्टेंगुलर सिलेक्शन कर लो। ओके, रेक्टेंगुलर में पूरा पूरा रेक्टेंगल फॉर्म में सेलेक्ट होगा, और यदि आप ये करोगे फ्री सिलेक्शन तो आपको put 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 करना पड़ेगा, रखना पड़ेगा एक एक पॉइंट, तो वो थोड़ा मुश्किल होता है। तो रेक्टेंगल सिलेक्शन कर लिया, ये आपने रेक्टेंगल कर लिया। तो बताइए मैं पूरा हिस्सा ले लूँ कि आधा हिस्सा ले लूँ?
आधा।
आधा। चलिए ये जी आपने हमसे कहा इतना पार्ट ले लो, ले लिया, इतना पार्ट ले लिया आपने। ओके, और इतने पार्ट को कट कर दो, ले जी कट, यानी कि उतना पार्ट गायब हो गया, कट यानी उतना पार्ट गायब हो गया।
गायब।
और ये देखिए दूसरा पार्ट फिर आपने पेस्ट कर दिया, जो कट किया था वो क्या कर दिया आपने, अब ये अभी सेलेक्टेड मोड में है तो इसको चाहे तो आप यहीं उठा के रख दो, या आप यहाँ ले आओ, या आप यहाँ ले आओ, या यहाँ ले आओ। समझ गए कि नहीं है? आ गया समझ में ना? और ऑलरेडी ये कॉपीड मोड में है तो पेस्ट करेंगे तो जितने पेस्ट करेंगे उतने वो आते जाएंगे, ये देखिए, क्योंकि वो सिलेक्टेड मोड में है। समझ रहे हैं आप? क्लियर हो गया? तो कट का मतलब क्या होता है, वो चीज़ वहां से उठा करके रख देगा। बट यदि कॉपी करते आप तो कॉपी में वो चीज़ वहां भी रहती और दूसरी जगह भी आती, बट कट में वो चीज़ नहीं रहेगी। जैसे मान लीजिए आप कॉपी कर रहे हैं तो देखिए कॉपी के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले आपको इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट कर लिया, इसके बाद आपने क्या किया, कॉपी। क्या किया आपने, ये दबाया आपने कॉपी, और ये दबाया आपने पेस्ट। तो ये देखिए नई चीज़ आ गई। अब देखिए पुरानी चीज़ तो वही है ना, बट ये नई चीज़ आ गई। बट यदि कट करते तो ये चीज़ फिर यहाँ पे नहीं बचती। चलिए कट देख लीजिए एक बार फिर से। तो सेलेक्ट किया, इतना पार्ट आपने कट कर दिया, कट कर दिया।
और कट करने के बाद आपने ये कर दिया। तो देखो नहीं बचा ना, तो कट करने के बाद वो चीज़ नहीं बचती है, कॉपी करने के बाद बचती है। आगे बात समझ में ना। चलिए तो सेव करते हैं ड्राइंग को, इतना काम कर लिया। अब सेविंग द ड्राइंग करना बहुत ही ईजी है, कंट्रोल एस दबाते हैं, है ना, या सेव या save as. You can save your drawing if you wish to see it again and again after make, uh, make changes. To save your drawing click on the paint button, जानता हूं भाई, क्लिक टू सेव और save as, there is save. देखिए सेव जब ऑलरेडी आपकी फाइल बनी होगी तो उसको सेव, बट यदि नई फाइल बनाना तो क्या करेंगे, save as. Okay, the name, हाँ, the type and name of the file in the file box, click on the save. Your drawing get saved by the name of the you have typed. You will see the name of your file appears on the title bar. जैसे ही आप सेव करेंगे तो आपका जो है वो नाम जो है ड्राइंग पे आ जाएगा। चलिए आइए तो सेव करते हैं। ये आ गया हमारे पास। अब क्या करना है, आपको फाइल पे जाना है। कहाँ जाना है, चलिए जाइए फाइल पे, यहाँ फाइल पे जाइए। हाँ, तो आपकी फाइल जो नई है ना, नई है ना, तो उसको सेव करना, तो सेव दबाइए। यस, ये देखिए आप जैसे सेव करेंगे, okay, wait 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 wait, okay, ये आ चुका है। देखिए ये खुल चुका है डायलॉग बॉक्स, क्या बोलते हैं इसको, ये save as dialogue box है कि आप इसको सेव कर रहे हैं।
Dialog box
देखिए आपने दबाया है सेव, बट आया है सेव एज। क्या आया है, क्योंकि आपकी ये नई फाइल है।
save
क्या आई है, नई फाइल।
नहीं।
तो ऑलरेडी किसी जगह पे सेव नहीं रही है, अभी तो बनी है, अभी पैदा हुई है, तो इसका हम पहली बार नाम कर रहे हैं। क्या नाम कर रहे हैं, पहली बार। तो यदि आप उसका देखेंगे तो इसका नाम आता है अनटाइटल्ड। क्या आता है, अगर आपने कोई नाम नहीं दिया तो इसका नाम आएगा अनटाइटल्ड, फिर उसके बाद अनटाइटल्ड वन, फिर अनटाइटल्ड टू, ऐसा नाम आएगा।
अनटाइटल्ड
बट आपको इसका नाम देना, आप इसका नाम देना चाहते हैं युवराज। क्या नाम देना चाहते हैं, युवराज। तो आपने नाम सेव कर दिया और आपने कहाँ सेव करा है, देखो लोकेशन कहाँ दिखा रही है इसकी, डेस्कटॉप।
डेस्कटॉप
this PC मतलब ये कंप्यूटर, इसका कंप्यूटर का कौन सा, डेस्कटॉप एरिया। डेस्कटॉप मतलब जो सामने दिखता हम लोग, ये मैंने सेव कर दिया, कर दिया सेव। देखिए जैसे ही आपने सेव किया इसका नाम देख लो क्या हो गया फाइल का, युवराज। पहले इसका नाम क्या था, अनटाइटल्ड, बट अब क्या हो चुका है, युवराज डैश paint.
अनटाइटल्ड
मतलब युवराज फाइल है, बट कौन सा सॉफ्टवेयर, paint software.
पेन
अब अपन इसको देखना चाहते हैं डेस्कटॉप को, तो मैंने आपको डेस्कटॉप देखना बताया था ना, ये देखिए राइट क्लिक कर दीजिए, कुटुक, ये देखिए यहाँ पे युवराज है, दिख रही है फाइल, दिख रही है ना, तो ये आपका युवराज दिखाई दे रहा है। चलिए वापस चलते हैं paint सॉफ्टवेयर पे, हम इसको सेव कर चुके हैं। क्या कर चुके हैं, सेव कर चुके हैं।
सेव
क्लियर हुआ जी, एनी प्रॉब्लम? तो सेव हो चुकी है हमारी फाइल। चलिए अब यदि आप इसमें बदलाव करते हैं कुछ भी, जैसे आप इसमें बदलाव करते हैं, चलिए यहाँ पे आपने बदलाव कर दिया, ये बना दिया आपने। अभी तो ये पुरानी फाइल में सेव नहीं है। अब यदि इसको इसमें भी मर्ज करना है, सेव करना है, तो क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और दबा देंगे सेव।
सेव
अब देखिए अब डायलॉग बॉक्स नहीं आएगा, आपसे नहीं मांगेगा। क्यों? क्योंकि एक बार आपकी फाइल सेव हो चुकी है, आपका अकाउंट खुल चुका है, तो नया पैसा भी डालेंगे तो उसी अकाउंट में जाएगा कि नहीं जाएगा? तो पहले क्यों पूछा था, क्योंकि पहले आपका अकाउंट नहीं था, पहले आपने अकाउंट खुलवाया, बट अब आपका अकाउंट खुल चुका है, तो इसलिए फिर आपने बनाया।
तो आपको क्या दबाना है? केवल सेव। क्या दबाना है?
Save.
अब आपको सेव एज नहीं करना है, अब आपको क्या दबाना है? सेव। यहाँ पे एक बटन होता है छोटी शॉर्टकट की, उसको भी दबा सकते हैं, ये बिल्कुल कंट्रोल एस से भी कर सकते हैं।
Control S
तो ये हो गया अपने पास सेव, क्लिक ऑन सेव, ये ड्राइंग आपकी सेव हो चुकी है। अब इसके बाद है opening and old drawing, opening and old drawing.
old
आपको कोई ड्राइंग ओपन करनी है तो कैसे ओपन करेंगे? मान लीजिए आपकी कोई ड्राइंग पुरानी सेव है तो क्या करेंगे? Click on the paint button, keep open option, select the नाम सेलेक्ट करो और उसको ओपन कर दो तो आपके पास खुल जाएगी। आइए देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे गए, फाइल पे गए, फाइल पे जाने के बाद क्या करेंगे? ओपन। अब देखते हैं भाई हमारे पास कौन सी ड्राइंग। ये देखिए इतनी सारी ड्राइंग मेरे पिक्चर फोल्डर में सेव है, देख रहे हैं आप, इतनी सारी ड्राइंग मेरे पिक्चर ऑप्शन में सेव है। तो ये देखिए जैसे मैंने ये ओपन कर दी, ओ भाई ये देखिए ये ड्राइंग आ चुकी है, देख रहे हैं, ये ड्राइंग आ चुकी है। बोलिए क्लियर है कि नहीं है? तो ये ड्राइंग आपकी ओपन हो चुकी है, ठीक है ना। आप यदि इसमें कुछ छेड़छाड़ करेंगे तो फिर आप सेव कर देंगे तो सेव हो जाएगी, नहीं तो वैसी की वैसी रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, इसको क्लोज कर दीजिए। ओके, बैक हो गई। आगे बात समझ में ना? यस, तो सेव सीख लिया। कह रहा setting and drawing as a desktop background, setting a drawing as your desktop background. आपको कोई ड्राइंग है जो आपको डेस्कटॉप बैकग्राउंड बनानी है तो कैसे बनाएंगे? देखिए तो आप क्या करेंगे, वही हाँ देखिए सेट डेस्कटॉप बैकग्राउंड, तो क्या करना है, क्लिक ऑन paint बटन, वही paint बटन पे आपको जाना है, सेलेक्ट <clears throat> ओके, यहाँ पे सेट एज, देखिए you can set your drawing as your desktop background by following the step. Okay, click on paint button, paint button पे आपको क्लिक करना है। ये देखिए ये paint बटन है, दिख रहा है आपको, ये आपका paint बटन, ओ भाई ओके, ये आपका paint बटन है, ये आपका कौन सा बटन है, paint बटन है, ठीक है ना, ओके ठीक है। देखिए अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये आ रहा है सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड, मैंने कुछ बनाया ही नहीं है, ये देखिए अब मैंने बना दिया, अब मैंने बना दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चलिए तो ये कह रहा है कि तुम ये डेस्कटॉप बैकग्राउंड में सेव कर सकते हो, बट रुक जाओ मेरे को ये अब मैं सेव कर लूँगा तो गंदा सा डेस्कटॉप नहीं दिखेगा, बताइए, है ना, वाइट में ये। तो मैं एक काम करता हूँ, इसमें पूरे को ब्लैक कर देता हूँ कलर से। ये लीजिए जी, ये क्या कर दिया मैंने, इसको ब्लैक कर दिया, ओके। और इसको मैं हटा देता हूँ, रुक जाओ बैक करता हूँ एक मिनट, कुट कुट, चलो इसको भी हटा दो। ये अब मैं क्या करता हूँ, इसको पूरा ब्लैक कर देता हूँ। ये देखिए कलर ब्लैक है, ये मैंने ब्लैक कर दिया। अब मैं इस चीज़ को डेस्कटॉप बैकग्राउंड पे ले जाता हूँ। देखिए तो कैसे फाइल पे गया, बोलिए, ये देखिए सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड, कह रहा है फिल, फिल मतलब पूरे में आएगा, टाइल मतलब टाइल्स बन के आ जाएंगी छोटी छोटी, सेंटर मतलब बिल्कुल बीच में आएगा। तो मेरे को फिल करना पूरे पूरे में। ये देखिए कह रहा है कि you must have save before, तो सेव करके रहा इसको सेव करो। ये मैंने इसको सेव कर दिया। क्या नाम से मैंने सेव करना है, डेस्कटॉप में सेव करना है मेरे को, इसको डेस्कटॉप किया और इसको सेव करना एल एल मैंने नाम से सेव कर दिया। ये लीजिए मैंने सेव कर दिया है। अब ये बैकग्राउंड जो है मेरे डेस्कटॉप में आ चुका है।
समझ में आ रहा है? अब ये जो है ये मेरे डेस्कटॉप में आ चुका है। तो देखते हैं डेस्कटॉप अपना। भाई साहब पहले भी ब्लैक था, अभी भी क्या है, ब्लैक है। अब आप कहोगे सर इससे क्या पता चलेगा भाई, तो चलो अपन कलर चेंज कर लेते हैं। कलर अपन रेड कर लेते हैं। ये देखिए रेड कर लिया, कर लिया, और मैं इसको जो है सेव भी कर दिया, मैंने सेव कर लिया। अब मैं इसको चेंज करता हूँ। ये देखिए डेस्कटॉप बैकग्राउंड, ये लीजिए जी डेस्कटॉप बैकग्राउंड। ये देखो भाई डेस्कटॉप बैकग्राउंड मेरा क्या हो चुका है, रेड हो चुका है। बट ये मेरी आंखों में बहुत चुभेगा, इसलिए मेरे को इसको फिर से चेंज करना पड़ेगा। मैं इसको ब्लैक लाता हूँ भाई। ये देखिए मैंने ब्लैक लिया और ये ब्लैक कर दिया। ओके क्लियर है, सेव कर दिया वहीं पर फाइल में, और फिर जाना है फाइल में, और इसके बाद सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड। मैं क्या कर दूं, फिल। क्या कर दूं, फिल मतलब बिल्कुल पूरे में फिल हो जाएगा। ये देखिए फिल हो चुका है, हो चुका है ना। तो आप कोई भी डेस्कटॉप बैकग्राउंड आप ले सकते हो, आप चाहो तो उसके पीछे आपकी इमेज भी आ जाएगी, कुछ भी आ जाएगा, मज़े से कर सकते हो आप ये काम। तो आपने डेस्कटॉप बैकग्राउंड भी कर लिया। देखिए तो सिलेक्ट एनी थ्री ऑप्शंस, अब तीन ऑप्शन आते हैं। फिल, फिल मतलब पूरे डेस्कटॉप को घेर लेगा। टाइल, टाइल में मतलब टाइल्स, जैसे घर में टाइल्स होती है ना, रिपीट होती हैं, ऐसे छोटी छोटी टाइल्स बन जाएंगी आपकी। छोटी छोटी क्या बन जाएंगी, टाइल्स। सेंटर में क्या आएगा, एकदम मिडिल ऑफ द स्क्रीन में आपके आएगी, ऐसे जैसे पूरी स्क्रीन है ना, इसमें इतने में आ जाएगी पूरे में, बाकी में खाली रहेगा, बाकी में ब्लैक रहेगा। क्या रहेगा बाकी में, ब्लैक ही हो जाएगा। चलिए तो अपन चैप्टर पढ़ चुके हैं, पूरा का पूरा चैप्टर हो चुका है। अब आइए पढ़ते हैं इसको रिबूट को, क्या क्या है आखिर इसमें। पहला क्वेश्चन, पहले सॉरी रिबूट में paint क्या है। Paint is a simple program for drawing and painting on the computer. पहली बात, the tool group in paint contains many tools for drawing and colouring. Resize is use to make an image shorter and long और लॉन्गर। रिसाइज टूल जो होता है क्या करता है, शॉर्ट और बड़ा करता है, छोटा बड़ा। Skew is use to change one end of the image और दूसरे को रिमेन सेम कर। स्क्यू क्या करता है, इमेज को खींच देता है, स्ट्रेच कर देता है।
खींच दे स्ट्रेच
फ्लिप दो तरीके के होते हैं, हॉरिजॉन्टल फ्लिप और वर्टिकल फ्लिप, जिससे हमको क्या मिलती है, मिरर इमेज।
हॉरिजॉन्टल वर्टिकल
क्या मिलती है, Mirror image.
mirror.
Rotate feature is use to, भाई रोटेट करते हैं अपन अलग अलग एंगल पे। जूम से भाई साहब बड़ा कर लेते हैं, क्लोजर कर लेते हैं, बिगर लुक हो जाता है। कॉपी पेस्ट अपन ने बता दिया, डुप्लीकेट इमेज बना देते हैं और पहली वाली इमेज भी वैसी की वैसी रखी रहती है। कट करने पर जितने हिस्से को आप कट करेंगे इमेज से उतना पार्ट गायब होके दूसरी जगह पेस्ट कर दोगे तो आ जाएगा। आई बात समझ में, एनी प्रॉब्लम? तो दोस्तों ये था आपका चैप्टर। अब इसके बाद आपके सामने क्या दिए, आपके सामने दिए देखिए टिक द करेक्ट ऑप्शंस आपको दिए, एक्सरसाइज है तो ये एक्सरसाइज आपका होमवर्क है, ये क्वेश्चंस पूरे करिएगा। Then इसके बाद आपके पास ट्रू फॉल्स है मित्रों, तो ये भी आपको पूरा करना है, ये भी होमवर्क है। इसके बाद देखिए आपको शॉर्टकट बताने हैं कि शॉर्टकट क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत काम की चीज़ है ये, ये सब आपको बनने चाहिए। Then इसके बाद क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, one two three question number है, ये भी आपका होमवर्क है। Then इसके बाद लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में आएंगे, ये भी आपका होमवर्क है। ओके, ओहो क्रैक द कोड, तो क्या है, क्या paint, इनमें से कह रहा सर्कल करना है आपको इन चीज़ों को, वर्ड्स को, तो paint तो पहले ही मिल गया, कट भी मिल गया भाई साहब मेरे को।
paint मिल गया।
Okay, C U T cut रखा हुआ है, तो आपको ये भी एक्टिविटी एज अ होमवर्क करनी है।
ओके वो सब कुछ हो गया। फन इन लैब, लैब में क्या भाई साहब, ये तो टीचर ये देखें, ड्रॉ द गिवन पिक्चर, ओहो ये तो बड़ी प्यारी एक्टिविटी है और मेरे ख्याल से हर बच्चा ये बना लेगा, कोई बड़ी बात है क्या युवराज इसे बनाना? बहुत आसान काम है। सबसे पहले ट्रायंगल बनाएँगे, ट्रायंगल के अंदर लाइन ले लेंगे या ट्रायंगल के अंदर एक और ट्रायंगल बना लेंगे, फिर इसके बाद ये रेक्टेंगल रहेगा, दो छोटे छोटे रेक्टेंगल, और ये तो हर कोई बना लेगा। कह रहा है अगला काम क्या है, स्ट्रेच द इमेज वर्टिकली, इसको इमेज को वर्टिकली स्ट्रेच करो, इसको 50 डिग्री से रोटेट करो और save the file as hut and close paint. और इस फाइल का नाम किस नाम से सेव करोगे, हट, और फिर आप क्या करेंगे, paint कर देंगे। टीचर्स कॉर्नर, हाँ, do an entire walk through of the paint program using the computer, explain the different part of the paint screen, different function and how to open and close tool, drawing, saving, shortcut, zooming, flipping, rotating. मतलब टीचर को ये कहा जा रहा है बच्चों की आपको सारे फंक्शन जितने अपन इस चैप्टर में बताए गए हैं बच्चों को समझाओ। Explain the difference between rotate and flip compound. हाँ भाई, रोटेट और फ्लिप में बताओ। तो रोटेट मैंने बताया था, रोटेट आप किसी भी एंगल पे कर सकते हो, मगर फ्लिप में सीधे ए का बी हो जाएगा, मतलब दाएँ इधर वाली ये चीज़ इधर आ जाएगी और ये वाली चीज़ इधर है, मिरर इमेज, वेरी गुड। तो ये मिरर इमेज। तो दोस्तों ये हो चुका है हमारा चैप्टर नंबर फाइव कंप्लीट, और इसके बाद हमारी जो है लैंग्वेजेस शुरू हो जाएँगी, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट वाला पार्ट है, बच्चों को थोड़ा समझ में नहीं आता है। ओके, तो हमें अब इसके बाद जो है लैंग्वेज शुरू हो जाएगी। लैंग्वेज मैं आपको पढ़ाऊंगा, जिसके बाद जो लैंग्वेज क्या होंगी ये सब मैं आपको चीज़ें बताऊंगा। तो computer language M S W logo, okay, M S W computer language M S W logo. तो इसमें हम एम एस डब्ल्यू लोगो चलाएंगे, स्टार्टिंग लोगो स्टार्ट करेंगे, component of the logo window and exit logo window. तो भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। ये अभी तक आप लोगों ने जितना सीखा है वो सब इजी इजी पार्ट था, बट अब ये जो पार्ट है ना थोड़ा सा लोगों का, ये थोड़ा सा इसमें आपको काम करना पड़ेगा, मतलब मज़ा आने वाला है। फिर इसके बाद हम लोगों के लोगों के कमांड्स देखेंगे कि लोगो कैसे काम करता है।
लोगों का मान।
ओके, लोगों के कमांड्स देख करके आएंगे। इसके लिए हमें एक छोटा सा सॉफ्टवेयर भी की भी ज़रूरत पड़ेगी, वो भी मैं सॉफ्टवेयर भी आप लोगों के लिए डाल दूंगा। ओके, उससे हमको बहुत सारी चीज़ें पता चल जाएंगी। फिर इसके बाद है fun with Tux paint. Okay, तो फिर हमको भैया टक्स paint नाम का सॉफ्टवेयर है। ये देखिए भाई साहब, ये टक्स paint एक बहुत ही इंटरटेनिंग सॉफ्टवेयर है।
तेरा कौन सा है?
वो टक्स paint का भी हम सॉफ्टवेयर कर लेंगे, बना लेंगे। ये भी एक प्रकार का paint सॉफ्टवेयर है, मगर थोड़ा सा अपग्रेडेड है, ये अच्छा है, उससे ज़्यादा हाई लेवल का सॉफ्टवेयर है, तो वो भी हम करेंगे, बड़ा मज़ा आने वाला है। ये देखिए कितनी सुंदर सुंदर ड्राइंग इससे बनती हैं। ओके, फिर हमारे पास आ जाएगा पीरियोडिक असेसमेंट इसका, जिसकी हम जितने चैप्टर पढ़ चुके हैं वो हम करेंगे इसमें। Okay, okay, evaluation of the windows. Okay, ये कौन सा चैप्टर आ गया भाई साहब?
नहीं, एवोल्यूशन ऑफ विंडोज़, ये तो कहानी लिखी हुई है विंडोज। चलिए, ये विंडोज़ की कहानी है, एवोल्यूशन ऑफ द विंडोज़, मतलब विंडोज़ जो हम लोग यूज़ करते हैं ना सिस्टम सॉफ्टवेयर, उसकी कहानी। आज जैसे मैं विंडोज़ टेन प्रो यूज़ कर रहा हूँ तो उसकी पूरी कहानी है। फिर इसके बाद orange global olympiad, cyber olympiad है, ये देखिए, इसके बाद ओलंपियाड के क्वेश्चन दिए हुए हैं और ये हमारी बुक खत्म हो जाएगी। तो ज़्यादा कुछ नहीं है दोस्तों, मान के चलिए चार लेक्चर में हमारा सिलेबस जो है मज़े से ख़त्म होने वाला है। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा कि युवराज और मेरे साथ पढ़ करके आपको कैसा लगा। हमारे लिए आज के लिए इतना ही, हम दोनों को इजाज़त दीजिए। आपका दिन बहुत शुभ हो, मंगलमय हो और बाय बाय।